इस वीडियो में हम मजीद कुछ एंटिनम से मतलब पढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले हम ये डिसकस करेंगे कि एंटिनम होते क्या हैं Words, Antonyms Words, Antonyms Antonyms वो अलफाज होते हैं जो एक दूसरे के opposites हों यानि मतलब में एक दूसरे के उल्ट हों चले हम शुरू करते हैं आपने भी मेरे साथ इन एंटिनम्स को दोहराना है या पढ़ना है Number One Offensive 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 का एंटिनम है Defensive Offensive का मतलब होता है जारहाना जारहाना और इसका उल्ट अगर हम देखें defensive तो इसका मतलब होता है Defy Defy Number Two Optimism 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 का एंटिनम है Pessimism Pessimism Optimism का मतलब होता है पुरुमीद होना या अच्छी सोच रखना और फिर Pessimism इसका उल्ट होगा यानि नाउमीद होना या अच्छी सोच ना रखना बुरा सोचना Number Three Pious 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 का एंटिनम है Impious Impious Pious यानि फर्माबरदार या नेक होना और Impious इसका उल्ट है तो इसका मतलब होगा नाफर्माब होना Pious Impious Number Four Preliminary Preliminary और Preliminary का अटिनम है Final Final Preliminary का मतलब होता है इप्तिदाई इप्तिदाई और Final यानि आखरी Preliminary and Final Number Five Pros और Pros का एंटिनम है Cons Cons Pros and Cons Pros का मतलब होता है फाइदे और इसका एंटिनम है Cons तो यानि उल्ट होगा जिसका मतलब है नुकसान नुकसान Number Six Rejoice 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 का एंटिनम है Lament Lament Rejoice का मतलब होता है खुश होना या किसी भी चीज़ की खुशी होना और Rejoice का आपजिट है Lament तो इसका मतलब भी क्या होगा उसका उल्ट यानि दुखी होना या तकलीफ में होना या दुख में होना साद होना Number Seven Resolve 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 Hesitate Number Eight हमारे पास है Rough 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 का एंटिनम है Smooth Smooth Rough का मतलब है नहमवार होना और अगर हम इसका अब एंटिनम देखें यानि उल्ट देखें तो Smooth यानि हमवार या मुलाइम Number Nine Roar Roar यानि धाड़ना या जोर से चिलाना Whisper Whisper Roar का एंटिनम है Whisper यानि सरगोशी करना Roar Whisper Number Ten Resist Resist और Resist का एंटिनम है Submit Submit Resist का मतलब होता है रोकना या ना फर्मानी करना और Submit का मतलब होगा कि आप बात मान लें या फर्मा बरदारी करें Resist यानि रोकना और Submit यानि के ना रोकना या बात को मानना मजीद कुछ और एंटिनम्स पढ़ते हैं Number 11 Sufficient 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 का एंटिनम है Insufficient Insufficient Sufficient का मतलब होता है काफी होना और Insufficient मतलब कम होना Sufficient और Insufficient Number 12 Submit Summit और Summit का एंटिनम है Base Base Summit का मतलब होता है चोटी या बुलंदी और Base का मतलब होता है बुनियाद Summit और इसका एंटिनम क्या है Base Number 13 Sacred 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 कहते हैं किसी भी पाक चीज को और Profane Profane इसका एंटिनम है तो इसका मतलब होगा नापाक या तहकीर यानि हकीर चीज होना Sacred यानि कोई बहुत एहम चीज होना पाक चीज होना और Profane यानि नापाक होना Number 14 Tragedy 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 का एंटिनम है Comedy Comedy Tragedy यानि अलमनाक और Comedy यानि मजाहिया Tragedy और Comedy Number 15 Thrive Thrive और Thrive का एंटिनम है Decline Decline Thrive का मतलब होता है तरक्की करना या फरोग पाना और Decline इसका opposite है या एंटिनम है तो Decline का मतलब होगा जवाल पजीर होना Number 16 Temporal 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 का एंटिनम है Spiritual Spiritual Temporal यानि दुनियावी और Spiritual यानि रोहानी Number 17 Tame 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 का एंटिनम है Wild Wild Tame कहते हैं पालतु को और Wild जंगली Tame Tame Wild Number 18 Useful Useful यानि काम का होना या फाइदमंद होना और Useful का एंटिनम है Useless Useful यानि कोई यानि कोई फाइदा ना होना Useless वो चीज होती है जो बेफाइदा हो Number 19 Vake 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 का एंटिनम है Definite Vake का मतलब होता है गेर वाजिया यानि जो कंफिर्म ना हो और Definite यानि जो के हत्मी हो Vake Definite Number 20 हमारे पास है Yoke Yoke और Yoke का एंटिनम है Liberty Liberty Yoke कहते हैं जोडी को यानि कपल होना या जोड होना या जोडा हुआ होना और Liberty यानि आजादी या आजाद होना Yoke Liberty योग का एंटिनम क्या है Liberty बिलकुल ठीक तो ये थे कुछ एंटिनम्स अब आप इस वीडियो को दुबारा देखें और साथ में इन एंटिनम्स को याद करने की कोशश कीजिए ये एंटिनम्स आपके इमतिहानात में आपके बहुत काम आएंगे ये ये बहुत काम आपके बहुत काम आपके इन एंटिनम्स